हेलो बच्चों, आज हम बात करेंगे JMAIN 2023 में function chapter की right function chapter एक धासू chapter है भई, काफी सारे equation यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको domain range classification वगेरा से काफी सारे equation यहाँ पर देखने को मिलते है ठीके, तो start करते हैं भई यहाँ पर पहला question है the equation x square minus 4x plus इसके यार इसको बिल्कुल लिख सकते हैं चलिए अब देख यहाँ पर यहाँ पर है यह जो फेक्टर है इसके हो जाएंगे ऐसको इतर लिखे आएँगे तो यहाँ पर दोनों में है तो कोमन अजाएगा यहाँ पर यहाँ जाएगा यहाँ जाएगा एक्स बराबर जीरो ठीक है चलिए अब देखो यार यहां पर दो पॉसिल्टी जीरो होने की वेज़े से मल्टिप्लाइ में यह तो यह 0 यह फिर यह 0 अगर यह 0 होता है तो आपको समझ में आएगा होगा कि बोलते है ठीक है तो एक मात्र सोलुशन ने एक सिकोल टू वन ठीक है एक ली टू सोलुशन यूनिक सोलुशन इन माइनस इंफिन्टी इंफिन्टी फोर्त वाला जो ओप्शन है वह विल्कुल करेक्ट हो जाए गया रहे ना ठीक है चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं यहाँ पर है यहाँ पर है यहाँ पर है f of 1 by 2023 प्लस f of 2 by 2023 प्लस and so on प्लस f of 2022 upon f of 2023 ठीक है चलिए बहीं बात करते हैं f of x हमारे पास है 2 की पावर 2x upon में 2 की पावर 2x प्लस का 2 क्या बोलते हैं सही है चलिए अब देखे यार इसके अंदर क्या गरेंगे ना अगर मैं आपे x की जगह पर 1-x रखता हूं द्यान देना x की जगह पर मैं 1-x रखता हूं तो क्या फरक पड़ेगा भी देख लेते है a4 1-1-1 बराबर हो जाएगा यहां पे 2 की पावर देखो यहां पर टू की पावर 1-2 x हो जाएगा तो 2-2x लिख सकते हैं ना कि यहां पर वी टू की पावर 2-2-2 एक सजाएगा और प्लस का 2 आ जाएगा क्या बोलते या रहे ना ठीक है और यहां से इसको solve करेंगे तो आजाएगा 2 square upon में 2 square plus 2 into 2 की power 2x 2 common ले लेंगे रहे न तो यहां से आजाएगा 2 upon में 2 plus 2 की power 2x ऐसा देखो क्या फायदा हुआ अब अगर मैं इन दोनों को जोड़ता हूँ न यार तो f of x plus f of 1 minus x बराबर किस के जाएगा 1 के बराबर जाएगा ठीक है यह 1 के बराबर आ गया इससे बहुत फायदा हो गया कैसे देखो यहां पर अगर x की बात करें और यहां पर 1 minus x की बात करें तो दोनों का pair मिला के कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा तो जिसे f of 1 by 2 f of 1 upon 2023 और f of 2022 upon 2023 यह basically क्या लिखा हुआ है ठीक है तो यह दोनों का जो सम होगा ना यह तो 1 के बराबर हो जाएगा तो ऐसे कितने pair मिलेंगे यार तो ऐसे कितने pair मिलेंगे तो 1 से लेके 2022 को आधा कर दो कितने होगे देखो एक से लेके 2022 तक 2022 नमबर होगे अगर उसका आधा करोगे तो 1011 यह आंसर हो जाएगा अपना ठीक है चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले किश्ण के दरफ अगला किश्ण है let f of x be a function such that f of x plus y is equal to f of x into f of y ठीक है for all x, y belongs to natural number if f of 1 is equal to 3 and summation from k equal to 1 to n f of k बराबर 3279 then the value of n इस है ना ठीक है चलो बात कर लेते हैं फट आवट से f of x plus f of y is equal to e key for x sorry f of x plus f of x into f of y है ना आपको थोड़ा से याद होगा जब हम यहाँ पे इस टाइप के patterns को समझते दे लाइट तो हम बताते हैं कि यह a key for x को represent करता है ठीक है ना तो यहां से हम कह सकते हैं कि f of x बराबर किसके भाई a key for x के बराबर है अब देखो f of 1 बराबर फी दे रखा है तो f of 1 रखेंगे तो वह आ जाएगा a और वह दे रखा है 3 के बराबर तो that means यहां से a की विल्यू कितने आगी 3 के बराबर आगी तो जो हमारा function ने वह हो गया 3 की पाउर x बस खतम हो गया ना यहां पर पूछा है summation k equal to 1 to n यहां पर जाएगा 3 की पाउर k है ना k equal to 1 से लेकर n आपको पता है जीपी को रिपेजेंट करेगा जिसका पहला टर्म आपका 3 है ठीक है तो बस हम सम लगा दो 3 a into r कितना है गा 3 की पाउर n minus 1 upon 3 minus का 1 is equal to 3, 2, 7, 9 ठीक है यह आगया अपना है ना इसको solve all कर लेते हैं रहें ना 3 से divide कर देंगे इसको तो 3 से गया 109 और 2 1092 है ना और यहां से जाएगा 3 की पाउर n minus 1 यह 2 है ना इसको multiply करेंगे तो 4, 8, 1, 2, 2, 1, 8, 4 और 3 की पाउर n बराबर जाएगा 2, 1, 8, 5 3 की पाउर n बराबर जाएगा 2, 1, 8, 5 जो कि यहां पर हो जाएगा 7 3 की पाउर 7 होता है 2, 1, 8, 5 ठीक है 3 की पाउर 7 होता है यहां पर 2, 1, 8, 5 चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं पीटा यहां पर अगर हमने इसको solve गया तो 1, 0, 9 और यहां पर 3 आएगा न यहां पर 6 आएगा और यहां पर 7 आएगा 2, 1, 8, 7 होता है ठीक है 3 की पाउर 7 होता है 2, 1, 8, 7 चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं पीटा अगले किश्ण की तरब मिलते हैं अगला किश्ण है लेट f of x बराबर 2 x to the power n प्लस लेंड़ा लेंड़ा बिलोंस तो आर एड बिलोंस तो नेशन नमबर एड एड़ एड़ f of 5 is equal to 255 then the sum of all positive integer divisors of f of 3 minus f of 2 is चलिए बात कर लेते हैं इसके न देखो एड़ f of 4 निकालेंगे f of 4 कितना जाएगा है आपे 2 4 की पाउर n प्लस का लेंड़ा ठीक है इसी प्रकार से f of 5 निकाल लेंगे न f of 5 कितना जाएगा टू इंटू 5 की पाउर n प्लस का लेंड़ा दोनों को सब्ट्रेक कर दो है तो यहां से f of 5 minus f of 4 कितना जाएगा भई 2 इंटू 5 की पाउर n माइनस 4 की पाउर n है यह तो आएगा ठीक है अब एक और कमाल की बात है यह हमें दे रखा है कितना f of 4 दे रखा है 133 और यह दे रखा है 255 अब 255 में से 133 गटाएंगे तो यहां पर आजाएगा 221 है ना 122 हाजाएगा ठीक है 122 हाजाएगा तो क्या यहां से एन की वेल्यू निकाल सकते हैं कि बिल्कुल निकाल लेंगे यहां रहे ना यहां से टू से डिवाइट कर दो यहां पर 5 की पाउर n माइनस 4 की पाउर n यहां पर कितना जाएगा 60 बना जाएगा ठीक है अब यहां पर हम सोल करें तो 125 माइनस 64 यह जाता है 61 के है नए एन के युली को पता चल गया तो यहां पर जाएगी 3 के बराबर अप अब यहां पर जाएगा तो एक्सकी पाउर एंस में 3 की पाउर एंस यहां पर रखेंगे तो 2 की पाउर और लेम्डा तो चैनल जाएगा ना बस यहां पर देखो शोल कर लेंगे तो थी रखेंगे तो 27-8 19 इंटू तो अब इसके डिवीजर्स देख लो ना सम अब डिवीजर्स तो देखो क्या-क्या है वन है कि टू है मऄ है टू है 90 ए उडाष्ट विलY ठट्यैट जोल लो या रहे ना ट्वट्टि ट्वंटी टू एट थर्टी मेंटी ऐसलाइगा मख ठीक है शिस्टी मारा आंसर हो zweiten कि रेडा चलिए इसिके साथ आगे बढ़ते अगला किशेशा है the number of function f is 1, 2, 3, 4 alpha belongs to z alpha such z is equal to यहाँ पर है mode alpha is less than equal to 8 ठीक है satisfying f of n into sorry f of n plus 1 by n f of n plus 1 is equal to 1 यह दे रखा है ठीक है n belongs to 1, 2, 3 है ठीक है यहाँ पर number of functions हमसे पूछे गए है number of functions हमसे आपर पूछे गए है तो चलिए भी start करते देखे यार number of functions की बात करें आपर तो अगर पहले इसको solve कर लेते हैं तो यह क्या लिखा हुआ है n into f of n plus f of n plus 1 is equal to 1 लिखा हुआ है ठीक है अगर आप गोर करके देखोगे तो यह लिखा हुआ है n into f of n plus f of 1 is equal to n लिखा हुआ है ठीक है चलिए तो अब देखे यहाँ पर अगर मैं n बराबर 1 की बात करता हूँ ठीक है n बराबर अगर 1 की बात करता हूँ यहाँ पर तो n बराबर 1 पर क्या हुआ जाएगा यह यहाँ पर जाएगा 1 into f of 1 plus का f of 2 बराबर 1 आ जाएगा ठीक है यहाँ पर क्या जाएगा f of 1 plus f of 2 is equal to 1 आ जाएगा ठीक है अब देखे यहाँ पर अगर इसको solve करें ना तो f of 1 बराबर कितना जाएगा 1 minus का f of 2 आ जाएगा ठीक है 1 minus का f of 2 आ जाएगा भई अब यहाँ से हम यह तो जानते हैं कि f of 1 जो होगा या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं f of 2 बराबर आ जाएगा 1 minus का f of 1 है ना ठीक है अब यहाँ पर जो भी output आएगा ना alpha वो है हमारा लेजेट इकोल टू 8 वो इंटीज़र भी होगा और लेजेट इकोल टू 8 भी होगा वहा ना तो लेजेट इकोल टू 8 भी है तो यार हमें पता है कि f of 1 की जो value है ना वो यहाँ पर है minus 8 से plus 8 के बीच में है समझो यार इस चीश्त को है ना f of 1 की जो value है तो वो माइनस 8 से प्लस 8 के बीच में है ठीक है तो यहां पर और f of 2 भी कह रहेगा माइनस 8 से प्लस 8 रहेगा ठीक है माइनस 8 से प्लस 8 हो जाएगा f of 2 भी ठीक है विटा अब यहां पर माइनस 8 से प्लस 8 समझे आन से अगर यह माइनस 8 से प्लस 8 रह पाएगा तो आंसर इस नहीं अब देखो दूर अगर यह माइनस 8 से 8 प्लस का तो यहां पर f 1 माइनस का f o 1 मैंनस 8 से plus 8 हो जाएगा और मैं 1 अगर सब्टेक कर दूँ तो यहाँ पर आजाएगा minus 9 और यहाँ पर आजाएगा 7 है ठीक है minus f of 1 और minus से multiply कर दूँ तो यहाँ से आजाएगा minus 7 से लेकर 9 तक अब 9 तक तो जाए नहीं सकता न 8 तक ही जा सकता है तो f of 1 क्या जाएगा minus 7 से 8 आजाएगा minus 7 से क्या जाएगा 8 आजाएगा यहाँ ठीक है f of 1 क्या जाएगा minus 7 से 8 आजाएगा ठीक है अब इसी प्रकार से यहाँ पर n के लिए होगा 2 लेते हैं तो यहाँ पर कितना जाएगा 2 f of 2 plus का f of 3 is equal to 1 अब यहां से f of 3 निकालेंगे अगर अपन तो यहां पर जाएगा 1 minus का 2 f of 2 आ जाएगा ठीक है अब देखें बेटा अगर यह f of 2 की value की बात करें तो यह 1 minus का f of 1 अल्रेडी है अपने तो यहां पर रख देंगे minus का sorry plus का 1 minus का 2 f of 2 की जगर 1 minus का f of 1 रख देंगे तो यहां पर कितना जाएगा यहां पर जाएगा 1 minus का 2 यहां पर जाएगा 1 minus का 1 और प्लस का 2 f of 1 ठीक है अब वापस से वह यह कहा नहीं यह अगर f of 3 के बराबर है तो हमें पता है f of 3 जो है वह यहां पर minus 8 से 8 ही रहेगा तो यहां पर जाएगा minus का 1 plus का 2 f of 1 is between minus 8 to plus 8 तो यहां से plus 1 कर देंगे तो यहां पर जाएगा minus 7 से यहां पर जाएगा 9 और f of 1 अगर हम निकालते हैं तो 2 से भी डिवाइट कर देंगे तो यहां पर जाएगा minus 7 by 2 से लेके 9 by 2 कितना जाएगा माइनस का 7 by 2 से लेके 9 by 2 आ जाएगा भई ठीक है सोरी एक सेकंड अगर हम यहाँ पे यहाँ पे N है ना यहाँ पे गड़बड कर दिया अपने न यहाँ पे N है ठीक है क्योंकि हम N L C M लेंगे तो यहाँ पे N आ जाएगा और साथ में यहाँ पे भी N आ एगा ठीक है यहाँ पर N है ना जब N बरावन ले दे तो कोई समस्या नहीं है पर यहाँ पे 2 आएगा जब हम 2 लेंगे तो ठीक है तो 2 माइनस का 2 आ जाएगा माइनस 4 से प्लस 4 ठीक है अब N हम 3 तक ले सकते हैं तो एक और N लेंगे अपन 3 है ना तो N बरावर अगर हम 3 लेते हैं यहाँ पे तो N बरावर 3 लेंगे तो यहाँ पे कितना जाएगा 3 F of 3 आ जाएगा और प्लस का यहाँ पे कितना जाएगा F of 4 आजयेगा और यह बराबर हो जाएगा N के N के 3 है अब यह इधर जाएगा F of 4 आजाएगा 3-3 F of 3 और F of 3 को हम यहाँ पे लिख सकते हैं 2F of 1 तो यहाँ पे हम रख देंगे 2F of 1 तो यहाँ से जाएगा 3-6 F of 1 अब देखो यह भी f of 4 हो गया तो यह जो भी यहाँ पर n आएगा वो n का तो हमें पता है कि यह जो value आएगी वो basically mode उसका less than equal to 8 आएगा तो यहाँ पर f of 4 की जो value आएगी वो minus 8 से 8 के बीच में आएगी तो यह भी minus 8 से 8 के बीच में आएगा देखो 3 इदर जाएगा तो minus का 11 आएगा और इदर जाएगा तो plus का 5 आएगा न और यह क्या है आपका यहाँ आपका two point sorry one point something है तो सिर्फ यहां पे दो ही number मिल पाएंगे ना क्योंकि हम जानते ही जो भी होगा integer होगा ना integer है तो यहां पर फिर सिर्फ two whole और फो ना यहां पर टॉ आपकर सिर्फ twoły value दे शकता है वो है 0 और वन तो यहां पर सिर्फ दो ही फंक्शन पोसिबल हो पाएंगे थे के तो आंसर विल बी तो आंसर कितना जाएगा यहां पर तो हो जाएगा थे के चलिए इसे के साथ आगे बढ़ते हैं अगला लेट f is r to r be a function defined by f of x is equals to log root 2 sin x minus cos x plus m minus 2 base root m है अब देखिए और बिटा है इसकी हमें रेंज बता नहीं है ठीक है बोला हुआ है for some m such that the range of f is 0 to 2 और range हमें दे रखिए देखो range हमें दे रखिए पर हम अगर range हमें दे रखिए और m अगर हमें चाहिए तो हम इसको वापस से range से इसोल करेंगे ना तो range निकालने के लिए हम क्या करते है बेसिकली बेसिक अगर function जो है वह composite टाइप से रखा है तो अंदर से start हो जाते अंदर से range start करना चालू करते बाहर तक तो देखो यहां पर क्या है किसकी range हमें पता है ठीक है तो sin x minus cos x क्या हमें पता है भाई a sin x plus b cos x की range होती है minus of root a square plus b square से लेके root a square plus b square तक यहां पर जाएगी minus of root 2 से लेके plus of root 2 तक अब यहां पर देखो अगला step क्या रहेगा हमने root 2 से इसको multiply कर दिया तो root 2 से multiply करेंगे इसको जो किया sin of x minus का cos of x तो यहां पर जाएगा 2 और यहां पर जाएगा minus का 2 ठीक है फिर हमने plus का m और minus का 2 कर दिया तो अगर हम इसमें plus का m और minus का 2 कर देंगे तो यहां पर भी plus का m और minus का 2 करेंगे और यहां पर भी plus का m और minus का 2 कर देंगे ठीक है अब यह तो गया अभी अंदर की बात अब हम लेंगे log अब हम लेंगे log वेस root m तो log लेंगे तो तीनों जगह पर आजाएगा तो यहां पर जाएगा log root m यहां पर आजाएगा m minus का 4 यहां पर यह तो हमें निकालना है ना यह तो हमारा function हो गया और यहां पर लेंगे log m base root m तो भी देखो यहां पर एक चीज़ क्लियर है कि यह अगर m की power 1 by 2 है यह भी m की power 1 by 2 है तो यह आगे आएगा तो 2 बन जाएगा और log m base m तो क्या हो जाएगा 1 के बरावर हो जाएगा तो 2 into 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा ठीक है अब basically इसकी range जो है न वो यहां पर आजाएगी log m minus 4 base root m से लेकर 2 तक पर हमें तो दे रखाएगी यह जो range आएगी जिरो से 2 आएगी तो इसको यह हमारा 0 रहा होगा ठीक है तो इसको हम 0 के बरावर कर देंगे तो यहां से कितना जाएगा m minus का 4 is equal to 1 और m की value आजाएगी यहां पर 5 के बरावर ठीक है बिटा तो अगर option की बात करें तो यहां पर option हो जाएगा हमारा 5 ठीक है चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं बिटा देखो answer will be fourth option is correct अगला question ने domain domain of f of x log x minus 2 base x plus 1 ठीक है upon में e to the power 2 ln x minus का 2x plus 3 ठीक है चलिए बिटा बात कर ले लेते हैं देखिए domain के अगर हम बात करेंगे तो लोग कहां पर define होता है वो जरूर देखेंगे न देखो यहां पर अगर हम बात कर लेते हैं पहले ठीक है अगला आपका x plus 1 आपका greater than 0 आजाएगा तो यहां से आजाएगा x greater than minus का 1 ठीक है अगला आप यहां पर अगला आपका होगा x plus 1 is not equal to minus का 1 that means x is not equal to minus का ठीक है तीन तो हमने उपर की बात कर ली अब इसी प्रकार से यहां पर भी बात करेंगे आरे ना तो देखो यार अगर x जो है अगर ln x है तो x कैसा होगा greater than 0 होगा तो यहां से यह case आगया अगर x अगर हमारा positive है ना x हमारा positive है भी पूरा defined नहीं हुआ द्यान रगना पूरा defined नहीं हुआ एक और चीज है आपर वो है कि यह 0 नहीं होना चाहिए भाई upon में 0 होगा तो भी function क्या हो जाता है नो डिफैन हो जाता है ना तो इसको भी solve कर लेंगा रहे ना तो e की power 2 log x base e minus का 2x minus का 3 जो है 0 के बराबर नहीं होना चाहिए तो भाई यह तो आपको पता है ना इसको solve करने के लिए इनको interchange कर देंगे तो x square minus का 2x minus का 3 जो है not equal to 0 आएगा x minus का 3 और x plus का 1 is not equal to 0 x की value आजाएगी minus 1 और 3 नहीं होना चाहिए ठीक है अब यहां पर हम लेंगे इनका intersection अब देखो यार x अगर greater than 2 है तो greater than minus 1 हो गया इसी और greater than 0 तो हो गया हो गया ना तो यहां से तो क्या जाएगा x greater than 2 आ जाएगा minus 1 इसके अंदर आता नहीं है पर 3 आता है तो answer भी क्या हो जाएगा 2 से infinity minus का 3 ठीक है ऐसा कौन सा option है तो यहां पर 4th option ऐसा दिख रहा है मैं ना ठीक है मैं देख लो आप answer चलिए इसके साथ आगे बढ़ते है मैं अगला है consider a function f is such that n to r satisfying f of 1 plus 2 f of 2 plus 3 f of 3 plus and so on plus x f of x is equals to x into x plus 1 into f of x where x is greater than equal to 2 with f of 1 is equal to 1 ठीक है f of 1 is equal to 1 है ना तो भाई यहां पर अगर हम बात करें ना तो देखो यार यह लिखा हुआ है f of 1 plus f of 2 plus f of sorry 3 f of 3 है ना 2 f of 2 लिखा हुआ है ठीक है प्लस 2 f of 2 plus 3 f of 3 और यह चलता जाएगा x f of x बराबर है x into x plus 1 into f of x के ठीक है इसी प्रकार से अगर देखें आपर मैं क्या करने वाला हूँ x की जग्व पे x plus 1 सब्स्टूट कर दूं दिखो function में आपको पता है न कहाणी में जो change ओगा defeated of मैंने यहां पर x की जग्व एक्स एस खेंगे तो यहां पे भी आएगा यहां पर भी आए गा यहां पर भी X को मैंने क्या कर दिया substitute कर दिया X plus 1 के साथ में ठीके तो ये तो सब सेम ही देएगा एक नम बढ़ जाएगी वो है X plus 1 into F of X plus 1 जैसे आप X के जाएगा X plus 1 रखोगे आप आजाएगा X plus 1 और यहाँ पहर जाएगा X plus 1 ठेके और बरावर में यहाँ पहर जाएगा X plus 1 X plus 2 F of X plus 1 अब आद इसको subtract कर दो दोनों equation को solve कर लो भई заключ करेंगे तो यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा ऐसे यह भी cancel हो जाएगा तो बचेगा क्या? सब्ट्रेक करेंगे तो यहां पर बचाएगा माइनस का x प्लस 1 f of x प्लस 1 यह तो एक्स प्लस 1 f of x और माइनस में यह आ जाएगा x प्लस 1 इंटू में x प्लस 2 f of x प्लस 1 ठीक है I hope x प्लस 1 तो सब जगह से कैंसल हो रहा है न ठीक है x प्लस 1 तो सब जगह से कैंसल हो रहा है न इसको इधर लेकर आएंगे तो यहां पर जाएगा f of x प्लस 1 और यहां पर भी जाएगा x प्लस 1 ठीक है और बराबर में जाएगा x इंटू f of x तो basically एक relation निकल कर आ गया वो relation यहाँ पर x x प्लस 1 इंटू में f of x प्लस 1 बराबर x इंटू f of x यह relation आ गया है ना आप देखेंगे relation बड़ा काम काया है ना केसे काम काया हो समझा देता हूं मैं आपको देखें यारी इस relation से हम कहानी तो start करेंगे पर पहले एक काम कर लेते हैं कि इस वाली equation में x बराबर 2 रख लेते हैं ताकि f of 2 की value तो हमें ऐसे ही मिल जाएगी x बराबर 2 रखेंगे तो यहाँ पर यह जो series है ना यह जाएगी f of 1 प्लस 2 f of 2 तक और बराबर में 2 रखेंगे x की जगह पर तो आजाएगा 2 इंटू 3 इंटू f of 2 तो इस जाएगा 1 बाई 4 अगर f of 2 बराबर 1 by 4 आगया f of 3 निकालेंगे तो x की जगह पर 2 रख दो यहाँ पर तो यहाँ पर बराबर यहाँ पर जाएगा 2 इंटू f of 2 थिक Whats?" तो यह बराबर गतना जाएगा यहाँ पर यहाँ पर f of 3 निकालें अगर तो वो आ जाएगा 2 upon में 3 f of 2 1 by 4 तो वो कितना जाएगा यहाँ पे 2 से 2 cancel हो जाएगा तो 1 upon 2 into 3 आ जाएगा अब एक चीज़ समझने की है वो है यहाँ पे कि अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो अगर मैं यहाँ पे n n के लिए अगर बात करता हूँ तो n प्लस 1 जिसे कि यहाँ पे अगर मैं 3 f of 3 बराबर 2 f of 2 है अगला क्या जाएगा यहाँ पे जाएगा 4 f of 4 बराबर 3 f of 3 ठीक है तो ऐसे अगर मैं सभी को solve कर लेता हूँ यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जाएगा और डारेक्ट सब्ट्रेक कर देते हैं तो एक चीज समझो यहाँ पे अगला टर्म क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर 3 रखोंगा तो 4 f of 4 बराबर 3 f of 3 है जाएगा और ऐसे चलेगा तो यहाँ पे जब n रखोंगा तो यहाँ पे जाएगा तो यहाँ से जाएगा f of n प्लस 1 बराबर 2 f of 2 कितना हो जाएगा 1 by 4 तो आजाएगा 1 by 2 इंटो n प्लस 1 अब आप समझ गए ना मतलब f of n बराबर आगे 1 upon 2 n f of n बराबर आगे 1 upon 2 n तो f of 2022 कितना हो जाएगा 1 upon 2 inटो 2022 समझो ना तो यहाँ पे जाएगा 4044 अब प्लस इसका भी करेंगे 2028 तो कितना जाएगा 1 upon 2 inटो 2028 है ना तो वो आजाएगा यहाँ पे 4056 ठीक है दोनों को जोड़ते ते ते यार 6480 1549 और 10 1 और 448 तो आंसर आएगा 8100 ठीक है option में है 30 option यहाँ पे correct हो जाएगा आरी बस ना बेटा तो यहाँ पे कौन सा option correct हो जाएगा 3100 ठीक है यह clear हो गया होगा आपको बेटा चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते अगला question suppose f is r to 0 to infinity be a differentiable function such that 5 f of x plus y is equal to f of x into f of y such that ठीक है such that यहाँ पर है x, y belongs to r f of 3 is equal to 320 ठीक है यहाँ पे लिखा हुआ है n equal to 0 to 5 f of n is equal to ठीक है चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर है न देखो यहाँ अगर मैं यहाँ पर n बराबर 0 से start है न तो यह मैं फंक्शन कुछ इस प्रकार से देखा है functional equation दे रखे f of x plus y is equal to f of x into f of y ठीक है अगर मैं यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर x और y को 0 रख देता हूँ तो यह कितना जाएगा 5 f of 0 बराबर यहाँ पर आजाएगा f square 0 solve करूँगा तो f of 0 की 2 value आजाएगी एक आजाएगी 0 और एक आजाएगी 5 ठीक है पर आप जैसे की जान रहे हों कि जो function है ना उसकी जो range जो 0 से infinity है तो 0 open है ना तो यह तो हम ले ही नहीं सकते हैं तो इसका आजाएगी 5 के बराबर आजाएगी f of 0 की value 5 आजाएगी अगला मैं यहाँ पर x बराबर अब देखो यहाँ पर अब यहाँ पर x की value 1 और y की value 1 रख देता हूं तो यहाँ से जाएगा 5 f of 2 बराबर f1 का square समझो ना f1 का square है जाएगा और अगर मैं यहाँ पर x की value को 1 और y की value को 2 रख दू तो यहाँ से जाएगा 5 f of 3 बराबर यहाँ पर जाएगा f of 1 into f of 2 ठीक है f of 2 की value यहाँ से देख लेंगे अपन f of 1 का square अपन 5 है ना तो यहाँ पर जाएगा f of 1 का cube क्योंकि f of 1 already है और अपन में 5 तो यह जाएगा 25 5 into में f of 3 f of 3 यहाँ पर 320 के बराबर है is equal to f of 1 का cube इसको multiply multiply कर देते हैं तो 0 55 375 8 8000 है ना यह f of 1 का cube है क्या हम यहाँ से f of 1 निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल नहीं आएगे इसका cube रूट ले लेंगे 8 का तो होता है 2000 का होता है 0 तो f of 1 की value कितने आगे बिल्कुल 20 के बराबर आगे ना f of 1 की value 20 आगई इसके अंदर रख देंगे तो f of 2 बराबर आजाएगा 400 by 5 तो वह आजाएगा 80 के बराबर अब आपको समय में आगे ना आप जैसे फ of 2 निकाल ले फ of 1 निकाल ले फ of 0 निकाल ले फ of 3 अपने को पता है तो f of 4 और f of 5 भी निकाल लेंगे तो f of 4 के लिए हम क्या करेंगे x की value 1 और y की value 3 रख देंगे तो वह आजाएगा f of 4 बराबर sorry 5 f of 4 बराबर यहाँ पर जाएगा f of 1 इंटो f of 3 दोनों की value में पता है न यहाँ पर रख देंगे f of 1 की value 5 है तो 5 से तो 5 cancel हो जाएगा ना आपका ठीक है और यहाँ पर 5 f of 4 हा जाएगा f of 3 के बराबर और f of 3 की value 3 20 है न तो आप ऐसे निकाल लोगे यहाँ पर है न ठीक है अगला यहाँ पर निकाल लेंगे अपन f of 5 तो उसके लिए हम क्या करेंगे x के value 2 और y के value 3 रख देंगे ठीक है तो यहाँ से जाएगा 5 f of 4 बराबर f of 2 और यहाँ पर जाएगा f of 3 देखो यार सीधा है न यहाँ पर f of 1 के विलिए 20 है तो 5 से 20 गया 4 बर तो यह 4 गुना जाएगा 320 का है न तो 4 गुना 320 का जाएगा आप देखो जोडना चालो करते हैं f of 0 बराबर 5 है f of 1 के value आपकी 20 आ गई है न f of 2 के लिए 80 आ गई अगली f of 3 के value जो है अपनी वो 320 दे रखी है ठीक है और यहाँ पर f of 4 कितना जाएगा 5 से divide करेंगे 4 4 f of 3 में लग 4 into 320 अगला 5 के लिए निकालेंगे तो आजाएगा f of 2 into f of 3 है f of 2 के value तो 80 है 80 into f of 3 करेंगे that means 80 को 5 से divide कर देते हैं 16 तो 16 into 320 अब यार तीनों को जोड़ देना है न सबको जोड़ देना यार ठीक है जोड़ेंगे न तो बड़ासा नंबर आएगा जो कि याँ पर 6825 आएगा ठीक है जोड़ देंगे बेना सबको जोड़ देंगे 6825 जाए का नंबर है न ठीक है चलिए आगे बढ़ते से के साथ में अगला है दर रेंज ओप दी फंक्शन 3 माइनस x प्लस 2 प्लस x अब देको इसके रेंज निकाल लेके तरीके अपन समझ सकते हैं आपर एक तरीका तो यह है कि मिनिमा जो मिलता है उसकी भी बात कर लेंगे जब यह दोनों बराबर हो जाएंगे न थी माइनस का एक्स बराबर हो जाएगा टू प्लस का एक्स यहां पर जाएगा टू एक्स बराबर यहां रहा है रूट के अंदर वन बाई टू अगर करेंगे आप तो फाइब टू प्लस वहां पर आजाएगा टू प्लस फाइब टू तो यह आजाएगा दोनों को एड़ कर देंगे तो आजाएगा टू इंटू ूरूट फाइब बाई टू तो आजाएगा रूट टैन यह तो आपकि मैक्सिमा हो घई और मिनिमा तब आएगा मिनिमा जब आता है तो यह जिरू जैए आ फिर िड़िगी जिरो करिंगे खर लेते करें अकसा को ब्लसफ गर सब्सक्राइगे खर बार है आघसर गागर तो यह जाएगा root-2 पर जेक करेंगे तो यह जाएगा 3 plus 2 root 5 है ना ठीक है देखो दोनों साइड से कहा रहा है root 5 आ रहा है ना जैसे आपको दीखी रहा होगा वह तीन रखेंगे तो जीरो गया और 3 plus 25 हो जाएगा और और यहां पे 2 प्लस एक्स को 0, x बराब माइनस का 2 या रखेगे, तो भी कितना आएगा, रूट 5 या यहां पे आंसर क्या जाएगा, रूट 5 से लेके रूट 10 तक, सारी वेल्यू मिल जाएगा रहे हैं, तो पहला, यह मिनीमम है रहे मैक्सिमम है, तो आंसर कितना जाएगा, मिनीमम से मैक्सिमम हाजाएगा, तो आंसर कितना जाएगा, रूट 5 से लेके रूट 10 तक, ठीक है, अगले क्योशन दर बढ़ते हैं, पहला आंसर करेक्टे, चलिए, अगला क्योशन है, इस डोमेन अप दी फंक्शन, फ एफ बराबर, ग्रेटेशन दिजर एक्स अपोन फ्लस एक्स एक्स अपोन प्लस एक्स्क्वाइर, वेर ग्रेटेशन दिजर इस ठीक है, इस 226 है ना, देर इस रेंज इस ना, मतलब आपको एक्स दे रखा है, अब आपको बताएं, टू से 6 है, तो यह तो कॉंस्टेंट ही होगा, आपका ग्रेटेशन टीजर तो, कुछ भी होगा, क्यां प्लस एक्स्क्वाइर होगा, ठीक है, तो य एक्स स्क्वाइर, यहां पर जाएगा, प्लस का य माइनस का के, बराबर जीरो, और रेंज निकालेंगे, तो आपको पता है कि जो भी एक्स आएगा, वो तो रियल है ना, आपका, तो यहां पर डी ग्रेटर देने, इकॉल टू जीरो करके, सोल कर लेंगे आ रहेना, ठीक है, या फिर ऐसी भी कर सकते हैं, एक आएजसां तरीका देख लेते हैं रहेना, इससे भी आएजसां देख लेते हैं, अगर आपका एक्स तू से शिक्स है, तो झस्क्वाइर क्हां से निक्षा कई तो हो जाएगा, 5 से लेकर 37 5 से लेकर 37 हो जाएगा 5 से लेकर 37 हो जाएगा ठीक है और अगर मैं इसका रेशीप्रोकर ले लूँगा तो 1 अपोन 1 प्लस एस्पर कहां से गात हो जाएगा तो वो हो जाएगा यहां पर 1 अपोन 37 से लेकर 1 अपोन 5 हो जाएगा ठीक है यह जाएगा वन अपून 37 से लेकर वन अपून 5 तक और अगर मैं के से मल्टिप्लाइ कर दूंगा आप देखो के जो भी है पोजिटीव है क्योंकि दो से 6 ना एक सापका तो जो भी के है आपका पोजिटीव है तो के अपून 1 प्लस स्क्वर कहां से कहां तक हो के अपून 37 से लेकर के अपून 5 तक बात समय भारी है ना तो बस आपको क्या करना है के की विल्यू निकाल नहीं अरे बही सिंपल है ना देखो यार अगर हम के की बात करें ना तो पहला आपको हो जाता है एक सगर 2 से 3 होगा तो के की विल्यू यहां पर आजाएगे हमारे पास में के की विल्यू जाएगे 2 ठीक है और अगर एकस आपका यहां पर 3 से 4 हो जाएगा तो के की विल्यू जाएगी 3 और अगर आपका एकस यहां पर 4 से 5 हो जाएगा तो के की विल्यू जाएगे 4 और अगर आपका एकस यह आपको k की value की according change हो जाएगा जैसा कि पहला इंटेरल आ जाएगा 2 by 37 से लेकर 2 by 5 तक अगला जाएगा यहाँ पर 3 by 37 से लेकर 3 by 5 तक अगला जाएगा 4 by 37 से लेकर 4 by 5 तक और अगला जाएगा यहाँ पर 5 by 37 से लेकर 5 by 5 तक ठीक है यह सारी values आमारे पास में निकल कर आ जाएगी अब इसके according अगर हम answer की बात करें भई ठीक है अगर इसके according हम answer की बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर अपने गडबड़ गड़ दिया रहे है न यह तो सही है भई जब आपका आपका टू से शिख से तो सही है न पर आपका एक्स जो टू से शिख सोड़ी नहीं है अगर जैसे के बराबर टू ले रहे हो तो तू से 3 न आपका एक्स यहाँ पर थोड़ी सी गड़़ के लिए तो देखो या रहें अगर यह 2-3 और यह भी टोटा सा आपको क्लियर हो गई ओगी कि ऐसे ही करना आपने को सबीकर के इंदर एसे निकालना है तो अगर इसके लिए निकालेंगा एक का निकाल के बताता हूं आपको जिससे 2-3 है तो अगर 2-3 होगा अगर एक्स आपको 2-3 होगा तो आपका x-square कहां से कहां तो हो जाएगा 4-9 बोट जाएगा और आपका जो वन प्लस x-square हो जाएगा वह आपको जाएगा 5-10 और वन अपन वन प्लस से स्क्वार हो जाया गए आप का है यां पर आपका टू बाइ टेन से लेकर टू बै फैंस अगले से लाउ पाइब ABC 9 कैं सबस्क्राइब 160 अगला निकालेंगे तो जाएगा फॉर ऐट उनेडीश से लेके फॉर ऐस इवंटिन और इसका आजाएगा अपना अगर लास्ट वाले का निकालेंगे तो आजाएगा फाइब थर्टी से लेकर फाइब ट्वंटी सिक्स है ना ठीक है तो यहां पर जाएगा फाइब ट्वंटी सिक्स थिक तो अब यहां पर क्या करेंगे देखो यह सारा का सारा गया गया हमारा यहां पर सभी इंडिज्वल के लिए रेंज आ गया अब इन सबका क्या करेंगे यूनियल लेंगे भई जब यहां पर यूनियल लेंगे न तो यहां पर जब इसका यूनियल लेंगे सबका तो आंसर आजाएगा फाइब थर्टी से लेकर टू टो अगर आंसर की बात करें ना पहला एंसर हमारा करेक्ट हो जाएका इन सबका यूनियन ले लेंगे लेगा यहे रफी यह और fort हुए तो आहर्वन यूनिय आपू यूनियन वर सी यूनिय आर upwards कर देंगे तो हमारे पास में आंसर आएगा 5 by 37 से लेगे 2 by 5 तक जो कि पहला option correct हो जाएगा ठीक है क्योंशन बढ़िया है आप देख सकते हो कि चलि एसी के साथ आगे बढ़ते हैं पहला अंसर बिल्कुल करेक्ट है आपर अगला क्योंशन है आप पर लेट f is r minus 2,6 से लेकर r be real value function defined as f of x वराबर x square प्लस का 2x प्लस का 1 x square minus 8x प्लस का 12 then range of f is ठीक है तो range निकालने में f की चलिए तो देखो अगर मैं range निकालना चाहता हूं इसके लिए तो पहले हम क्या करेंगे f of x को y लिख लेंगे और x square प्लस का 2x प्लस का 1 as it is अपोन में x square minus का 8x और प्लस का 12 पहले हम क्या करेंगे इसको cross multiply कर देंगे इदर लेकर आएंगे multiply करेंगे तो यहां पर आजाएगा x square y minus का 8yx प्लस का 12y बराबर x square प्लस का 2x प्लस का 1 इसको इदर लेकर आएंगे तो आजाएगा x square y minus का 1 minus का x 8y plus का 2 ठीक है और यहां पर जाएगा 12y minus का 1 बराबर 0 आपको होता है यह quality के x में तो और x की जो खास बात है न वो यह कि यह real है न अगर x दिये ले तो इसके roots भी किसे आएंगे दिये लाएंगे तो condition क्या जाएगे डी ग्रेटर देन इकॉल दू जीरो डी कितना जाएगा बी स्क्वाइर एट वाई प्लस टू का होली स्क्वाइर माइनस का 4 टाइमस फोर एसी करेंगे तो वाई माइनस का 1 और 12 वाई माइनस का 1 ठीक है जाएगा अब क्या करना है और यहां से 2 कॉमन ले लो तो स्क्वाइर के बाहर कितना जाएगा फोर आजएगा अंदर क्या वज़िए को मलिया तो फोर वैप्लस नहीं है फॉर वाई प्लस वन-ब्लस को लिए तो एक लिए मैनस का 6 बाई ऑन प्लस का 8 वाई यहां पर सब्लेंगे फोर तो कोमनी से ला और माइनस ओलड़ी बाहर है तो प्लस का थर्टीन वाई बजाएगा यहां पर प्लस का वन है ठीक है कि अच्छा इस माइनस की वज़े से यहां पर भी तो माइनस आएगा ठीक है अब देखो यह वन से तो बन चलाएगा आपका और सिक्षिन वाई स्क्वार माइनस का 12 वाई सक आजाएगा 4Y स्क्वार एट और प्लस का 13 यहां पर 8 और प्लस का 13 करेंगे तो आजाएगा 721 वाई इस ग्रेटर देन इकल टू जीरो दी ग्रेटर देन इकल टू जीरो अब देखो यहां से दो फेक्टर आ रहे है एक आरहा है वाई और यहार प्लस उरिप्लस 21 तो तो 4y प्लस 21 और वाई ऐसा दो फेक्टर आ गए तो यहां से आंसे क्या जाएगा वाई बिलोंस टू माइनस इंफिनिटी से माइनस का 21 वाई 4 यूनियन जीरो से लेकर इंफिनिटी यह हमारा फाइनल आंसर आएगा जीरो से इंफिनिटी यह फाइनल आंसर आ जाएगा चेक कर लेते कौनसा ओप्शन करेक्ट है पहलाई ओप्शन करेक्ट है ठीक है पहलाई ओप्शन करेक्ट है द्यान अगना एसे हम रेंज को निकालते हैं ठीक है एसके साथ आगे बढ़ते हैं अगला यहां पर let f is such that r2 sorry r- 0,1 to R be a function such that f of x plus f of 1 minus x बराबर 1 plus x then f of 2 is equal to ठीक है f of 2 हमसे पूछा गया है तो हम क्या करेंगे इसके अंदर x की जगा पर 2 रख देते हैं जो हमें निकालना है तो यहां से जाएगा f of 2 plus f of यहां पर देखो 2 रखेंगे तो यहां पर जाएगा minus का 1 by 2 है ना और बराबर में 3 आ जाएगा अब मैं अगर x की जगा देखो minus का 1 by 2 रख देते हैं तो यहां पर जाएगा f of minus का 1 by 2 plus यहां पर minus का 1 by 2 रखेंगे तो यहां पर जाएगा f of minus का 1 by 2 रखेंगे तो 1 plus 1 by 2 यहां पर जाएगा 3 by 2 तो यहां पर जाएगा एफ ओफ टू बाई थ्री बराबर और यहां पर भी माइनस का वन बाई टू रख देंगे तो वन बाई टू हो जाएगा ठीक है अब अग्ला यहां पर हम यहां पर टू बाई थी रखेंगे एक सेगन यहां पर अगर हम टू बाई थी रखेंगे तो अग्ला जाएगा एफ ओफ वन अपॉन वन माइनस का टू बाई थ्री और यहां पर जाएगा अगर हमने यहां पर एक सेगन पर टू रखा तो यहां पर जाएगा एफ ओफ टू प्लस यहां पर आजाएगा वन अपॉन वन माइनस का टू माइनस का टू अच्छा यहां पर माइनस का वन आ यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर रखेंगे तो आजाएगा f of 1 by 2 और वहाँ पर 0 आजाएगा ठीक है अब f of 1 by 2 भी जैना आपने को एक्स बराबर 1 by 2 रखेंगे तो यहाँ पर जाएगा f of 1 by 2 प्लस यहाँ पर 1 by 2 रखेंगे तो 1 minus का 1 by 2 कितना जाएगा वह 2 आजाएगा तो यहाँ जाएगा f of 2 बराबर 1 plus 1 by 2 that means 3 by 2 अब क्या करेंगे ना दो एक्विशन है इन दोनों को क्या कर देंगे सब्टेक कर देंगे तो यह तो कैंसल हो जाएगा ना f of 2 minus f of 1 by 2 बराबर जाएगा 3 के अब बस इन दोनों को जोड़ दो आ रहे ना तो यहाँ से कितना जाएगा 2 f of 2 बराबर जाएगा 3 plus 3 by 2 जो कि कितना जाएगा 9 by 2 और f of 2 की value निकालते हैं तो आ जाएगा 9 by 4 के बराबर ऐसे तो यहाँ पर 9 by 4 second option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ठीक है f of 2 बराबर जाएगा 9 by 4 second option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ठीक है देख लेते हैं चली इसके साथ आगे बढ़ते हैं अगला है f of x बराबर टेन वन डिगरी x plus ln 123 अपन x ln 1234 माइनस का तेन बन डिगरी तो यहाँ पे और x greater than 0 दे दिया है न देन दे वेल्यू आफ एफ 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 और दिखने में थोड़ा सा कॉंप्लेक्स लग रहा है पर है नहीं कैसे करेंगे इसको यहाँ पर क्या करेंगे यह जो टे 1,2,3 जो है उसको माल लेते हैं कि यह b है ln 1234 जो है उसको c माल लेते हैं और 10,1 डिगरी आपस है यह से तो वो तो अपना a लिखी रखाया है ठीक है तो यह जो f of x है ना आपका वो बदल जाएगा आपका यहाँ पे ax plus का b upon में cx minus का a अब मुझे क्या चाहिए f of f of x चाहिए ना आपकर तो f of f of x क्या हो जाएगा मैं x की जाएगा पर f of x रख दूँगा तो a f of x plus का b upon में c f of x minus का a यहाँ पर f of x रख देंगे तो यह जाएगा a into ax plus का b upon में cx minus का a plus का b upon में यहाँ पर आजएगा c ax plus का b upon में cx minus का a और minus का a यहाँ पर आजएगा a into a square x plus का a b यहाँ पर इधर multiply हो जाएगा तो यहां जाएगा bcx माइनस का ab अब पोन में यहां पर multiply गरेंगे तो आजाएगा acx प्लस का bc माइनस का यहां पर आजाएगा acx और प्लस का a square ठीक है अब यहां से यहां जाएगा अब न देखो abc ab तो चला गया ठीक है और यहां पर acx से acx चला गया तो यह क्या बन गया a square plus का bcx और अब पोन में भी क्या बन गया a square plus का bc बन गया तो basically कहां नहीं तो simple हो गए ना कि f of f of x जो है ना वो x के बराबर है तो अगर देखो f of x जो हा गया वो x के बराबर आ गया तो इसका आले यह x ही लिखा हुआ है और यह plus का 4 by x लिखा हुआ है अब इसकी least value चाहिए ना तो x और 4 by x अगर दो number है तो amgm से हम इसकी least value निकाल सकते हैं ना यह भाई जो भी होगा ना वो greater than equal to जाएगा 2 root x into 4 by x solve करेंगे तो 4 तो 4 इसकी least value आएगी भाई second fourth option यहाँ पर correct हो जाएगा भाई है ना fourth option यहाँ पर correct हो जाएगा अगर दो number है x और 4 by x है ना तो x plus 4 by x is upon 2 is greater than equal to x into 4 by x का root यह तो तो amgm x x चला गया तो root 4 आजाएगा 2 ठीक है और इसकी least value पूछे ना आपसे तो x plus का 4 by x वहाँ से जाएगा greater than equal to 4 4 चार इसकी least आएगे भाई fourth option यहाँ पर correct आएगा fourth option यहाँ पर correct हो जाएगा ठीक है चली इसी के साथ आगे बढ़ते हैं भाई बढ़िया question है ना अगला question है the domain of the function greatest integer sorry one upon root greatest integer x square minus 3 greatest integer x minus 10 is है ना ठीक है चली यार इसको देखो यार यह आपको पता है ना वन अपन रूट में है तो रूट के अंदर जो भी आता है वो पॉजिटिव आता है पॉजिटिव बोलेंगे कुछ लोग सोच रहेंगे नोन नेगेटिव सुना था पर यह वन अपन में ना इसलिए पॉजिटिव बोलेंगे ना ठीक है इसको टी माल लेते फिलाल के लिए तो यह आजाएगा यह तो सही है हुजंत ऐसे इनफीनिटि और तो विए यह साही है तो यह तो सही है यहां से x क्या जाएगा यह से x अगर निकालेंगे तो सप्सक्राइब नक्यों न拜拜 जाएगा Thank you किसी को लगता है מהे माइनस वन क्यों नहीं बोला गाई है तो माइनस बोलेंगे ना तो माइनस वन से माइनस्टू के बिचमें जो मला स्टो सब्कुस्जाइब माइनस्टाइब नहीं हो सकता ना मिलेई-तो माइनस्ट्री के इस घ्रीस इंटेंगे इसलहीं यह शसी है इसको हम ऐसे लिखते देंगे एक्स ग्रीटर दिया अगर ग्रेटर दिन फाइवे तो कई रेटर तो पयांगा में वह और इहां पर अपर देनपों मैं बताछीं कि अगर और तो गतें में टीन के पाइगा देन हो तो यहां पर देख लेते हैं इसा कौन सा उप्षन है माइनस इंफिंटी से माइनस टो और सिक्स इंफिंटी सेकेंड वाला जो अप्षन है आपर करेक्ट हुजाए गया था है था है ठीक है बटा चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं यार कहा नहीं को आगे गुमा के लिए आगे बढ़ते हैं ना है ठीक है आगे बढ़ते हैं पर आगे आगे बढ़ते हैं आप अ कि देखो यार ना कानिको समझते हैं आप पर फोर एक्स बिलोंग्स तु आर टू रियल वेलुट फंक्शन एप अड़ वेक्स आप सच देट जी ओफ एक्स बराबर रूट एक्स प्लस ब्लस वन एड़ एफ ऑफ जी एफ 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 बराबर एक्स प्लस 3-3 माइनस का रूट-1 अडर देखो यहां पर एफ इस प्लस वन हो और यह में लेक्स हम एक रूट-1 निकालने हैं छोप इसके लिए उसके लिए मिए तरीका बताता हूं जब भी इसा क्वीशन ना जिसमें अपने को एफ वेक्स वंती तो तो यहां से root x कितना जाएगा? u-1 और x आजाएगा u-1 का whole square तो यह क्या हो जाएगा? f of u हो जाएगा और बराबर में x के जगवर पर क्या रख देंगे? u-1 का whole square रख देंगे तो यहां पर जाएगा u-1 का whole square plus का 3 minus root of u-1 वो कितना जाएगा? वो जाएगा u-1 का mode ठीके? वो जाएगा u-1 का mode और u-1 तो x ही है ना आपका root x है तो वो तो positive है ना automatically तो यह तो आपका mode बेट जाएगा ना इसका अब आपको f of 0 चाहिए तो u की जग़़ 0 रख देंगे आप जाएगा minus 1 का square plus का 3 minus का 0 minus का 1 तो यहाँ पर जाएगा 1 plus का 3 और plus का 1 answer भी 5 ऐसे करना है ना बेटा? अगर f of 1 पूछता तो 1 रख देते, 2 रख देते ठीके? तो यहाँ पर second option correct हो जाएगा चले इसे के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा अगला question है for some abc belongs to let f of x बराबर ax minus 3 and g of x बराबर x to the power b plus c ठीके? x belongs to c दे रखा है if f of g of inverse x बराबर x minus 7 to the power 1 by 3 x minus 7 by 2 to the whole power 1 by 3 ठीके? तो भई यह देखो इसमें क्या गरेंगे? पहले हम f of g निकाल लेते हैं देखो अपने को f of x दे रखा है ax minus का 3 और g of x दे रखा है तो अगर मैं यहाँ पे f of g of x निकालू तो f के अंदर आपको x के जिएगे g of x रख देना है तो यहाँ पे आजाएगा g of x minus का 3 तो solve करेंगे तो a into यहाँ पे ए x की पाउर b प्लस का c minus का 3 और यह let's suppose हमारा y है क्योंकि हम अब inverse निकाल देना f of g of x का inverse केसे निकालते है यहाँ से अब x निकाल लो तो यहाँ जाएगा y plus का 3 upon में a minus का c की whole power on by b यहाँ से यह x निकल करा गया देखो यहाँ से y minus को 3 को दे लाएंगे तो plus का 3 a से divide कर देंगे minus का c और power on by b ठीक है अब x की जाएगा y और y की जाएगा x रख देते हैं तो यहाँ पर आजाएगा y is equal to यह अगर लिखना चाहिए तो x plus 3 minus का a c upon में c की power on by b है ना और इसको compare करेंगे क्योंकि यह तो inverse है अपना है ना तो यह है हमारा x minus 7 by 2 की power 1 by 3 के बराबर तो यहाँ पर 3 minus का a c जो है वह आपको minus का 7 दिख रहा है जिसमें a तो आपका 2 है ना तो 3 minus का 2 c बराबर आपका minus का 7 है इसको इदर c की विल्यू निकालेंगे तो 5 आजाएगा c की विल्यू 5 आ गई a b c की विल्यू निकल गए ना आपके तो g of x, f of x कुछ नहीं यहाँ पर अगर f of x की बात करे तो वह आपका हो जाएगा 2x minus का 3 और g of x आपका हो जाएगा x cube plus का 5 ठीक है अगर मैं f of g of x निकालता हूँ जो कि मैं already निकाल चुका हूँ तो वह कितना हो जाएगा a, a कितना है यहाँ पर 2 into x की बात B x का cube और plus का c plus का 5 minus का 3 इसको solve कर लो भे न तो आजाएगा 2x cube plus का 10 और minus का 3 plus का 7 ठीक है और g of f of x निकाल लेंगे यहाँ पर तो आपको क्या गरने g के इंदर f of x नग देना है और g यह है इसके इंदर f of x नग देंगे तो यहाँ पर आजाएगा f of x का cube और f of x आपको 2x minus 3 का cube और plus का 5 बस अब आपको क्या करना है यहाँ पर ac रख देना f of g of x के अंदर ac कितना होगा भई 10 है ना तो 10 रख देंगे तो यहाँ पर रख जाएगा 10 cube thousand 2007 है ना f of g of 10 आपकाल हो जाएगा 2007 ठीक है और यहाँ पर रख देंगे b जो कि 3 हो जाएगा ना और g of f of 3 हो जाएगा 3 to the 6, 6 minus का 3 3, 3 का cube 27 और plus का 5 तो यहाँ पर जाएगा 32 32 और 2007 करेंगे तो 2039 हो जाएगा भी आंसर ठीक है इंवर्स के ओपर क्योशन है बढ़िया क्योशन है ना चली इसके साथ आगे बढ़ते है अगला क्योशन है यहाँ पर suppose f is a function f of x plus y is equal plus f of x plus f of y for all x belongs to y इसमें तोड़ा सा घड़बढ है यहाँ पर है हमारा f of x plus y is equal to यहाँ पर है ना f of x plus f of y for all x, y belongs to natural number and f of 1 is equal to 1 by 5 है ना ठीक है यह दे रखा है अब देखो यार functional equation में हमने यह बताया था कि f of x plus y बराबर f of x plus f of y होता है तो उस case में f of x बराबर हो जाता है kx के और f of 1 आपको दे रखा है जो कि यहाँ पर k हो जाएगा वो आपको 1 by 5 दे रखा है तो k q लिए आ गई ना तो f of x बराबर आ गया 1 by 5 x के बराबर अब देखो f of n रख देंगे तो यहाँ पर जाएगा 1 by 5 n ठीक है n से n चला गया और वन अपकोन n प्लस 2 और n प्लस 1 को लिख सकते है n प्लस 2 माइनस का n प्लस 1 यह तो भई वन ही है ना अपकोन में n प्लस 1 n प्लस 2 तो यहाँ पर जाएगा 1 by 5 समेशन इसको जब सेप्रेट करोगे न तो 1 अपकोन n प्लस 1 माइनस का 1 अपकोन n प्लस 2 आ जाएगा और जब आप यहाँ पर वेल्यू रखना चालू करोगे देखो दियान से 1 by 5 वेल्यू रखोगे तो पहला आएगा 1 by 2 अगर प्लस 2 यहाँ पर जाएगा 1 by 3 माइनस का 1 by 4 1 by 4 1 by 4 माइनस का 1 by 5 और ऐसे M रख दोगे तो M प्लस 1 माइनस का 1 अपकोन N प्लस 2 तो कट रहे ने वेल्यू कट गई यहाँ से एगर जाएगा सब कट जाएगा न तो बचे गा एंटो में एंट किरावबर कितना जाएंगा वन भैटोवल है ठीक है है इधर जाएगा तो Remote लो हौत जेगा ऐसे यह उन स्वाइन चूहर रखने सिर्फ टो कि अपन में टो सिर्फ फ़ल्म मेन पर फइस तोव हो जाएगा तो तो यहां से देखो 2 से 2 तो अगड़ी यह तो बराबर यहां से जाएगा 1010 m 20 यहां से कितना जाएगा 2m blah 20 कि एम जैएके टैन के बराबर टैनना है कि आपको पता होना चाहिए कि इसको के वोलेंगे न चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगला किस्टर ने f1 x बराबत 3x प्रस 2 अपन में 2x प्रस 3 x is r minus 3 by 2 है ना 4 n is greater than equal to 2 define f of n x is equal to f1 of f1 minus 1 x है ना ठीक है f of 5 x is equal to a x plus b अपन में b x plus a greatest common divisor of a,b is equal to 1 then a plus b is equal to तो आपको करना के से देखो f of x दे रखा है तो आप निकाल लो f of f of x तो जाँ जाँ भी भी एक से ना वहां पर हम क्या रख देंगे f of x रख देंगे ना 3 f of x प्लस का 2 अपन में 2 f of x प्लस का 3 यहां पर आजाएगा इसको तो सॉल कर लेते हैं f of x की जागर पर 3 x प्लस टू रख देंगे ना तो 3 into 3 x प्लस का 2 अपन में 2 x प्लस का 3 प्लसका टू अपन में यहां पर जाएगा टू ओम उफ एस ॥्ती defense का टू अ-पस प्लसका 40 ऍपलसका टी सरय रिलसेमं यहां पर थे लदन ऍट तो ओ सिंद्धी जशन नाइन एट एक्स प्लसका यहां है जाएगांस यहां पर करेंगी तो जायेगा प्लसका टी प्लस का 6 अपोन में यहां पे जाएगा 6x प्लस का 4 यहां पे जाएगा 6x प्लस का 9 ठीक है, फोल करेंगे तो यहां पे जाएगा 13x प्लस का 12 यहां पे जाएगा 12x और प्लस का 13 यहां अगया अपना f of f of x let's suppose इसको g of x भोल देते हैं तो अगर मैं जी ऑफ जी ऑफ ऐसे निकालों सऐ दो क्याचा ऊत्राफ सब्सक्राइब ऑसे ना तो फ़्लूभलत यह तो एक्षों यह जाएगा थीन एक्स की जगर पे फ एक्षां लारो 2x-12, 12x, 13, 12, 12, इंटू, 13x, 12, 12x, 13, फिलस का 13, फिलस बैसिकलियों आ जाएगा, अब यह तो अब चार बर निकला है, पाँ बर चीए, पांच बार चीए, तो एक और बार कर देंगे, एक और बार f-off में ले ले लेंगे इसको पूरे को, तो f of इसको मालने दे h of x तो f of h of x जो कि f of 5 5 times x हो जाएगा इस पूर्य को इसके अंदर रख देंगे x के अंदर यहाँ पर रख देंगे तो 3 f of 4 x प्लस का 2 अपॉन में 2 f of 4 x प्लस का 3 जो भी आप यहाँ सोल करोगे न वहाँ पर आपको रख देना है तो finally जो मिलेगा न मैं आपको यहाँ लिख देता हूँ finally हमें मिलेगा यहाँ पर 1553 x plus 1562 अपॉन में 1562 x plus 1563 यह हमारा आजाएगा भए न ठीके फाइनली यह हमारा यहाँ पर आजाएगा अभ अभी कान ही खतम नहीं होए न अब यहाँ से ए और बी को compare कर लेंगा रहे न एक यह लिए दारी फिप्टीन शिक्टी ती और बी की विए आरी फिप्टीन शिक्टी तो अब देख लो यारी इनका 325 आंसर आएगा सिंपल क्यूस्टन है ना केल्कुलेशन वाइस शोड़ा सा लेंदी बोल सकते बर सिंपल है ना ठीके चली इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगला क्यूस्टन है आपर लेट एस उगल 1 2 3 5 8 9 then the number of possible function f is a to a such that f of m into n n बढ़र f of m into f of n for every a is equal to 1 2 3 5 8 9 then the number of possible functions f is a to a such that f of m into n बराबर f of m into f of n for every for every m,n belongs to a with m into n belongs to a ठीके चलो भाई स्टार्ट कर देते अगर मैंने आप पर m की जगह पर 1 ले लिया और n की जगह नहीं रहने दिया तो यह आजाएगा f of 1 into n बराबर f of 1 into f of n ठीके तो बेसिकली यहां पर हम बात कर सकते हैं कि अगर यह दोनों दे को बराबर है तो f of 1 की सब्सक्राइब तो इसलिए नहीं लिया यह आपर क्योंकि टू इन्टू लेने से यहां पर यहां पर यहां पर होना चाहिए तो इसलिए नहीं लिया ना ठीक है तू इसलिए नहीं लिया है ना चलिए आगे बढ़ते हैं तो यहां से जाएगा f of 9 is equal to f of 3 का स्क्राइब कि समझों ना यहां पर और f of 9 की इन में से कहीं आएगी और f of 3 अगर आपने वन लिया तो f of 9 आपका बना जाएगा तो एक पेर यहां पॉसिबल है थीक है अगर f of 3 आपने 2 लिया f of 9 आजाएगा 4 इसमें नहीं है आपने 3 लिया तो f of 9 आपका 9 आजाएगा तो 3,9 पॉसिबल है बस यह दो यह तो पोसेल्टी यहां पर रहा ना दो पोसेल्टी यहां पर इसकी होगी अब बात करते हैं अगर इनकी बात बन जाए ना तो काम खतम हो जाएगा अपना ना काम खतम हो जाएगा तो बहीं देखो यहां पर इसके बास कितनी पोसेल्टी है छे पोसेल्टी है चैसे कुछ भी जासकता है इसका अपने तो कितना हो गया इंटू इंटू शेंटू इंटू और दूइसकी हो एक उसकी है तो बस आगेये आपका तो यहां पे जाएका टूइंटू 6 यह मारा आंसर आ जाएगा और सिक्स क्यूब होता है टूबहनॉ-टू अगर सी कुछाइगा अपने ओ-सरी तु…" भॉब्ण्सक्रथ let a is equal to 1, 2, 3, 4, 5 and b is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6 then the number of function f is a to b satisfying f of 1 plus f of 2 is equal to f of 4 minus 1 is equal to ठीक है? चलिए बात कर लेते हैं बेटा इसकी भी देखो हैर अगर यहां पे f of 1, 4 minus 1 है न तो यहां पर cases बन जाएंगे आरे इसकी value पांच हो सकती है जादा से जादा इसकी value पांच हो सकती इससे जादा नहीं हो सकती पांच इसकी value हो सकती और होल की answer न तो यहां से हम के सकते हैं कि f of 1 plus f of 2 जो है न वो यहां पे less than equal to 5 आएगा अब देखो case बन जाएगा ने इसके coding case बन जाएगा case 1 f of 1 plus f of 2 is equal to 5 इसके कितनी mapping possible है भई इसके कितनी mapping possible है तो अब देखो 1 और 2 f of 1 plus f of 2 बराबर 5 हो जाए अब let's suppose हमने f of 1 को माल लिए 1 के बराबर तो इसके क्या क्या possibility है यह क्या क्या हो सकता है यह क्या क्या पॉसिवल के से यहां पर अगर मैंने आप f of 1 को ले लिया देखो यह इसको ऐसे ले लेते जादा आसानी से कल लेंगे एक और तरीका है इसको ऐसे ले ले है क्योंकि आपको तो लेजन इकल टुफाई लिया तो आपकी कितनी मेपिंग हैं याप तो यहां पर होसकता है क्योंकि यहां पर आपने टो ले लिया तो फोर भी ले सकते हो जैसे आप फोर सुर जाएगा धर टो आकर आपने एस फोर वन को ले लिया थी के बराबर तो क्या क्या हो सकता है अगर आप आपने f1 को ले लिया 4 के बराबर तो f2 आपका क्या क्या हो सकता है वह उसकता है तो यहां पर कितनी मेपिंग मिली आपको चार मेपिंग यहां पर कितनी मिली तीन मेपिंग यहां पर कितनी मिली एक मेपिंग मिल गई ठीक है अब यह देखो कहानी किसकी हो गई F of 4 की कहानी खतम कर लिए अपने इनसे F of 2 की कहानी खतम कर लिए F of 1 की कहानी खतम कर लिए अभी भी कौन कोसे element बाकी है जो आपने नहीं चेड़े वाथ 3 और 5 और 3 और 5 इनकी भी तो 6 6 और 6 mapping है न तो भई देखो पहले वाले की जो है 4 mapping है plus दूसरे वाले की कितनी 3 प्लस 2 और प्लस 1 यह तो cases होगे तो cases तो आपको जोड़ देने पड़ता है न और mapping जो है न वह आपको 3 और 5 की तो 3 की कितने possible case है आपके 6 और F of 5 की कितने possible case है वह भी 6 है तो यहां पर जाएगा 360 के बराबर है ठीक है 360 यहां पर answer होगा चेक कर लिते हैं एक बार ठीक है 360 का answer होगा भी टा आप समझो इसको द्यान ज़े अप सब जानते हैं वन होती है बस आपको द्यान रगना है इंटीजर तक जितो दिकत है ना तो देखो यहां पर कांपर पर इंटेजर मिलेगा रूट वन पर मिलेगा फिर उसके बाद जाए कि रूट फोर मिलेगा आपको टू रूट नाइन पर आपको थ्री रूट फोर में रूट 9 के बाद मिलेगा फॉर सिस्टेजर मिलेगा 525 मिलेगा 6 आपको 36 मिलेगा है तो ऑसेवन आपको 49 मिलेगा एट आपको यहां पर 64 मिलेगा और फिर आपको यहां पर नाइन आपको एटीवन पर मिलेगा और फिर आपको 10 अब फिर आपको मिलेंगा 211 पर क्या जो टीक है और चैश में आप्कि जो स Tibis foreign UP ओर नाइन तो पांच बार आपको कहें लेगा आपको 3 मिलेगा है ना तो 3 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 3 ऐसे 5 बार मिलेगा आपको सोरी 2 मिलेगा 5 बार है ना ठीक है ऐसे अगला अगला अगर हम देखते हैं आप तो 3 है ना अब 2 से 3 सोरी अब 3 मिलेगा 3 से 4 तक आपको 3 मिलेगा 3 से 4 अगर ग्रेटेश इंडिजर लेते हैं तो उसका अगला वाला कप देखो तो 4 4 एक 5 तक 16 तक 25 यहां पर 25 माइनस का सोला जाएक नो ठीक है तो 9 यहां पर आपको 9 आपको क्या मिलेंगे आप पर 4 मिलेंगे ना ऐसा ही अगर 25 से 36 करते हो तो 11 आपको क्या मिलेंगे आप मिलेंगे रेंगे और ऐसे बड़ता चला जाएंगा यह मामला और अगर आप यहां पर देखुगे तो यह से लिए के 121 है न है कि seit 121 की बात करें तो आपको कितने मिलेंगे और है और आप उसे कौंट भी कर सकते हैं हें 10 कौंट अब church 8 न की का तेन मिलेंगे थे आपको तो आपको दो मिला तो तीन आपको 3 मिला अब देखो नो आपको चार मिला और ग्यारा आपको पांच मिले और ऐसे करते करते हैं पोज़ गे 21 आपको 10 मिले अब इन सब सदूब देखो यारे यह टो है यहां पर एक तक टो आपको लेना आप MOR यहां पर और यहां पर लिए सब्सेट रहाएंतव मैं बवल्यां पाश्य सब्दक्षान ला है आपको 1 से लेकर 1 से लेकर 10 तक इसका तो सम्ची अपने को बस खटम हो जाये का नियुकल को कितना जाये गाएंगे आप 2r स्क्वायर प्लस का और है नो और एक्कोल टू बन से लेकर 10 आर स्क्वायर का संब तो सब जानते ही नो एंटू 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 इंटू इंटू 21 और अपन में 6 इंटू में आ अपर 2 भी और 7 यह वाला 2 अप्लस सम्मेशन आर हो जाएगा 10 इंटू 11 बाइटू तो सेवन जिरो प्लस यहां पर जाएगा 55 55 कितना है यहां से एट 25825 आंसर आएगा देखो ध्यान से तीकर यह इंपूर्टेंट है ध्यान अच्छा क्यूशन था ठीकर चलिए इसे के साथ अपने सारे कॉश्शन कंप्रीट हो गए यहां पर ठीकर बटा आइव आपने सारे क्योशन अच्छी से देखे होंगे और सुलीशन वी आपने देखा होगा क्लीर हो गया होगा आप वापस से इन सुलीशन को पोस्ट करो तो यह चेप्टर काफी पूर्टेंट है आपको इसारी किस्टन और सोलीचन क्लियर हो गया होगे थेंक यू